कहते हैं सियासत संभावनाओं का खेल है यहाँ जो दिखता है वो होता नहीं और जो होता है वो दिखता नहीं जॉनपुर सीट को लेकर भी ऐसा ही हुआ पत्नी के नामांकन से ठीक पहले धरंजा सिंग बरेली से जेल से बाहर निकले ठीक उसी दिन पत्नी श्रीकला ने जॉनपुर से नामांकन दाखिल कर दिया धरंजा सिंग जोर शोर से पत्नी के चुनाओं में जुटने का एलान करते हैं और कुछ दिनों तक ऐसा करते हुए जॉनपुर में दिखाए भी दिए लेकिन बस कुछ ही दिनों क्योंकि इसी बीच खबार आई कि मायावती ने धरंजे सिंग की पत्नी श्रीकलाका जौनपूर से टिकट कार दिया हाला कि तब इस बात की चर्चा थी कि धरंजे सिंग नहीं पत्नी का नाम वापस करवाया है और अब तस्वीर साफ हो गई है धरंजे सिंग बीजेपी के साथ आ चुके है को अगर हमको बाबू सिंग कुस्वा और क्रिपा शंकर में चैन करना हमारी अब मैं चुकि कंटेस्ट में नहीं हूं तो मुझे कन्विक्शन होने के नाते उस परिपेक्श में देखता हूं कि जौनपूर में लोकल व्यक्ति को ही चुन लिया जाए बहले बंबई से आये हैं लेकिन हैं तो यहीं बसेंगे घर परिवार के लोग हमारे एक-एक सहयोगी जो हमारे साथ हैं वो सब लोग ओड़ करेंगे भारति जंता पड़ा हैं विपक्ष में आज मैं नहीं हूं तो मैं मोदी जी योगी जी के साथ हूं अब जबकी धननजा संग बीजेपी के साथ हैं तो सवाल पत्नी के टिकट कटने के पीछे साजिस वाले उनके बयान पर भी सवाल उठना लाजमी है बस्पाने धनन्जा सिंग की पत्नी श्रीकला को पहले जौनपूर से टिकट दिया था लेकिन बाद में एन मौके पर उनका टिकट काट कर पार्टी ने मौझूद अस्तांसद श्याम सिंग यादव को उम्मिद्वार बना दिया बियस्पी नेताओं ने दा कहानी इससे भी आगे ये है कि आने वाले दिनों में धनन्जा सिंग की पत्नी श्रीकला बीजेपी में शामिल हो सकती है लेकिन धनन्जा सेंग ने साफ कर दिया है कि ये फैसला उनकी पत्नी श्रीकला का होगा और उन्हें इससे कोई अतराज नहीं है आपनी राजनीत कर रहा हूं independent मेका, आप independent ही रहा हूं, बलकुल